पूरे भारतवर्ष की आंगनबाड़ी सेविका सहायिका ध्यान दें।
एवरीवन, आंगनबाड़ी से जुड़ी लेटेस्ट खबरों में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। कल मैंने आप लोगों के साथ एक लेटेस्ट न्यूज़ शेयर किया था, जिसमें मैंने आप लोगों को बताया था कि देश भर की 24 लाख आंगनबाड़ी वर्करों को सरकार के द्वारा स्थायीकरण करने की कवायद शुरू हो सकती है। मैं ये नहीं कह रही हूँ कि हो गई है, मैं ये कह रही हूँ कि शुरू हो सकती है। क्यों शुरू हो सकती है? क्योंकि यहाँ स्पष्ट शब्दों में लिखा गया है कि देश भर की 24 लाख, ठीक है, इन 24 लाख में केवल एक राज्य की बात नहीं हो रही है, इन 24 लाख में पूरे भारतवर्ष की बात हो रही है, ठीक है। क्योंकि अभी भी हमारे बहुत सारी बहनों के मन में ये कन्फ्यूज़न है कि क्या केवल एक राज्य में आंगनबाड़ी वर्करों को स्थायी किया जाएगा या अन्य सभी राज्यों को इसका लाभ मिलने वाला है। मैं आप लोगों का कन्फ्यूज़न दूर करने वाली हूँ इस वीडियो में, इसलिए आप सभी से रिक्वेस्ट है वीडियो को ज़रा भी स्किप नहीं करिएगा, वीडियो को शुरू से आखिरी तक ध्यान से देखिए और मेरे द्वारा लाई गई जानकारी यदि आप लोगों को पसंद आए तो एक लाइक और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि आने वाले नेक्स्ट वीडियो में मैं आप लोगों को बताने वाली हूँ कि क्या इन केंद्र सरकारों ने, इन राज्य सरकारों ने कोर्ट की आदेश का पालन किया या अवहेलना की। इसलिए आइए वीडियो में आगे बढ़ते हैं। ये थी आप लोगों के साथ मैंने कल शेयर किया था कि यह एक ऑफिशियल लेटर थी जिसमें गुजरात हाई कोर्ट ने सरकार को आंगनबाड़ी कार्यकर्ताओं को नियमित सेवा में शामिल करने का निर्देश दिया है, ठीक है। गुजरात हाई कोर्ट की बात हो रही है। हाई कोर्ट ने जो है सरकार को आंगनबाड़ी कार्यकर्ताओं को नियमित सेवा में शामिल करने का निर्देश दिया है। गुजरात आप लोगों को पता है, यह वही गुजरात है जहां इसके पहले भी आंगनबाड़ी वर्करों ने जोरदार प्रोटेस्ट किया था और जिसके बाद से जो है कि इस प्रकार की यह खबरें दूसरी बार निकल के आ रही हैं। लेकिन अब की बार पूरी डेट और तारीख के साथ इसे जो है कि पूरी हरी झंडी दिखा दी गई है कि यह कब तक होने वाली है, ठीक है। सबसे पहले आप लोग देखिए कि यह जो न्यूज़ है, आप ज़रा भी कंफ्यूज नहीं होइएगा। देखिए आप लोग 10/11/2024, ठीक है, और यह केवल एक पेपर की कटिंग नहीं है। मैं आप लोगों को दिखाऊं कि इसे जो है कि कई सारे अखबारों के माध्यम से, देखिए आप लोग यहाँ लगातार मैं आप लोगों के साथ कई अखबारों की कटिंग शेयर कर रही हूँ। कई जगहों से मैंने आप लोगों के लिए इस जानकारी को जो है कि इकट्ठा किया है और आपके साथ साझा कर रही हूँ, ताकि आप लोग ये ना समझे कि मैं केवल आप लोगों को एक कुछ भी उलूल जुलूल समझा दे रही हूँ। नहीं, मैंने आप लोगों से पहले ही प्रॉमिस किया है कि मेरे द्वारा जो भी वीडियो शेयर किया जाएगा वह 100% सत्यता के साथ ही शेयर किया जाएगा, ठीक है। देखिए आप लोग, मैं यहाँ से आप लोगों को बताऊँ, स्पष्ट शब्दों में लिखा गया है कि आंगनबाड़ी कार्यकर्ताओं सहायिकाओं को स्थायी सिविल कर्मचारियों के समान माना जाए हाई कोर्ट, ठीक है। यह हाई कोर्ट का आदेश है। क्या है हाई कोर्ट का आदेश, हम लोग देख लेते हैं पूरा। और देखिए, इस मैं आप लोगों को पहले ही बता देना चाहती हूँ कि इस वीडियो में जो भी जानकारी आप लोगों को शेयर की जा रही है वह 100% सत्य है, ठीक है।
गुजरात हाई कोर्ट ने राज्य और केंद्र सरकार को निर्देश दिया है कि वे आंगनबाड़ी कार्यकर्ताओं और सहायिकाओं के साथ नियमित रूप से चयनित स्थायी सिविल कर्मचारियों के समान व्यवहार करें। हाई कोर्ट के इस फैसले से देश भर में लाखों आंगनबाड़ी कार्यकर्ताओं और सहायिकाओं को लाभ होगा। ध्यान दीजिएगा, गुजरात हाई कोर्ट की बात हो रही है, लेकिन देश भर की भी बात हो रही है। तो यदि बिहार, उत्तर प्रदेश, झारखंड या जम्मू कश्मीर कहीं किसी कोने से हमारी सेविका बहन देख रही हैं, वे एकदम क्लियर समझ जाएँ इस बात को कि यह आपके लिए भी बात हो रही है। ये मैं बिहार की सेविका हूँ, मेरे लिए भी बात हो रही है। उत्तर प्रदेश, झारखंड, हर जगह की सेविकाओं के लिए यह बात हो रही है। ठीक है, देख लेते हैं। हाई कोर्ट के इस फैसले से देश भर में लाखों आंगनबाड़ी कार्यकर्ताओं और सहायिकाओं को लाभ होगा। जस्टिस निखिल एस कैरियल ने कहा है कि सरकारी कर्मचारियों के मामले में आंगनबाड़ी कार्यकर्ताओं और आंगनबाड़ी सहायिकाओं के बीच भेदभाव अधिक है। इसे देखते हुए राज्य और केंद्र सरकार को सरकारी सेवा के उक्त पदों को समाहित करने के लिए संयुक्त रूप से नीति बनानी चाहिए। साथ ही उन्हें नियमितीकरण का लाभ भी दिया जाए। अदालत में उन्नीस सौ तिरासी और 2010 के बीच केंद्र की एकीकृत बाल विकास सेवा आईसीडीएस योजना के तहत नियुक्त आंगनबाड़ी कार्यकर्ताओं और सहायिकाओं द्वारा दायर याचिकाओं पर अपना फैसला सुनाया है। ध्यान दीजिएगा, यह कब से जो है कि सेविकाओं की बात की जा रही है, उन्नीस सौ तिरासी और 2010 के बीच की, ठीक है। आईसीडीएस योजना में छह वर्ष से कम उम्र के बच्चों के साथ साथ गर्भवती महिलाएँ और स्तनपान कराने वाली माताओं के लिए आंगनबाड़ी केंद्र बनाने की परिकल्पना की गई थी, जिन्हें आंगनबाड़ी कार्यकर्ताओं और सहायिकाओं द्वारा संचालित किया जाता है। याचिका ने कहा था कि 10 साल से अधिक समय और दिन में छः घंटे से अधिक काम करने के बावजूद उन्हें मामूली राशि दी जाती है। उन्होंने अपने वाजिब अधिकार के लिए अदालत से निर्देश जारी करने का अनुरोध किया था। उन्हें एक नियमित प्रक्रिया के माध्यम से भर्ती किया गया था, लेकिन उन्हें एक योजना के तहत काम करने वाला माना गया है, न कि सरकारी कर्मचारी। अदालत ने कहा है कि आंगनबाड़ी कार्यकर्ताओं और सहायिकाओं को क्रमशः दस हजार रुपये और पाँच हजार रुपये की मासिक मानदेय से यह स्पष्ट है कि राज्य सरकार सिविल पदों पर काम करने वाले कर्मचारियों की तुलना में उनके साथ भेदभाव कर रही है। अभी देखिए दोस्तों, यह जो बात हो रही है गुजरात की बात हो रही है। गुजरात में दस हज़ार रुपये कार्यकर्ताओं को और पाँच हज़ार रुपये सहायिकाओं को दी जाती है। और यदि हम अपने बिहार और उत्तर प्रदेश की बात करें तो जो बिहार की राशि है, उत्तर प्रदेश की राशि है, वह गुजरात के आगे कुछ भी नहीं है। लेकिन फिर भी वहाँ की सरकार ने वहाँ की सेविकाओं के बारे में सोचा, जबकि वहाँ पे सैलरी भी एक हद तक बिहार और उत्तर प्रदेश एवं अन्य राज्यों की तुलना में कुछ अच्छी है। ठीक है, साथ ही मैं आप लोगों को एक और न्यूज़ दिखा देती हूँ। देखिए आप लोग, इसमें भी साफ-साफ शब्दों में यही लिखा गया है कि जो आंगनबाड़ी वर्कर हैं, देखिए गुजरात हाई कोर्ट ने, यहाँ से देखिएगा दोस्तों, गुजरात हाई कोर्ट ने राज्य और केंद्र के निर्देश दिया था कि आंगनबाड़ी कार्यकर्ताओं और सहायिकाओं के साथ स्थायी कर्मचारियों के समान व्यवहार करें। हाई कोर्ट ने कहा है कि सरकारी कर्मचारियों की तुलना में आंगनबाड़ी कार्यकर्ताओं और सहायिकाओं के बीच अधिक भेदभाव है। कोर्ट ने राज्य और केंद्र को सरकारी सेवा में उक्त दोनों पदों को समाहित करने के लिए नीति बनाने का निर्देश दिया। कहा है कि इन्हें नियमितीकरण का लाभ भी दिया जाए। कोर्ट ने उन्नीस सौ तिरासी और 2010 के बीच नियुक्त कार्यकर्ताओं एवं सहायिकाओं की याचिकाओं पर यह फैसला दिया। ठीक है, तो हमें यह बात अपने दिमाग से बिल्कुल क्लियर कर लेनी है, सारी कंफ्यूजन दूर कर लेनी है कि क्या यह केवल गुजरात के लिए लागू होगा। तो आप मेरी बात ध्यान से सुनिए, यह केवल गुजरात के लिए लागू नहीं होगा, यह समस्त प्रदेश के लिए, समस्त देश के लिए, देश भर की आंगनबाड़ी कार्यकर्ताओं और सहायिकाओं दोनों पे लागू होगा। ऐसी ही यूज़फुल और नॉलेजेबल वीडियो के साथ हाजिर होती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए सभी दोस्तों को नमस्ते। मैं आप लोगों को आने वाले वीडियो में बताने वाली हूँ कि यह लागू करने का प्रक्रिया कहाँ तक चल रहा है और आगे क्या होने वाला है। नेक्स्ट वीडियो का इंतजार करिए। तब तक के लिए वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करके इसे आपके आंगनबाड़ी के जितने भी ग्रुप्स हैं सब में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिए, ताकि सभी बहनों का जो कन्फ्यूजन था वह दूर हो जाए।